हम लाते हैं टॉप न्यूज़, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ।
ये जुडिशरी आपका बाबा है, इसकी इंटेग्रिटी पे डाउट मत कीजिए।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं Ru Baroo इस्लामाबाद स्टूडियो से लाइव और मैं हूं आपका मेज़बान shaukat paracha. बिल आखिर शाहरुख जतोई आज रिहा हो गया, आपसे थोड़ी देर पहले रिहा हो गया। रिहाई में तमाम कानूनी तकाजे पूरे किए गए और ये रिहाई कानूनी और अखलाकी रुकावटों के बावजूद हुई। आज ही कराची में एक और डेवलपमेंट हुई। chief Justice ऑफ पाकिस्तान वहाँ तशरीफ़ ले गए थे। उन्होंने कहा कि अवाम को हम हकूक़ दिलाएंगे। chief Justice ऑफ पाकिस्तान ने फरमाया कि जो लोग इख्तदार में रहे खराबी का बायस हैं। chief Justice ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि वो अस्पताल के दौरे पे गए लेकिन उस पर बहुत ज़्यादा तनकीद की गई। जो तनकीद करता है करता रहे, हमें लीडर शौक नहीं है। दूसरी तरफ मुल्क के एक मुमताज़ नौजवान कानूनदान सरदार शहबाज खोसा साहब एक पिटीशन ला रहे हैं जो कि अदलिया पर तनकीद के मसाइल को एड्रेस करेगी और इस पिटीशन में ठोस तजावीज़ और सिफारिशात भी शामिल हैं। हुकूमत भी आए रोज़ जगह जगह धरनों मुजाहरों से तंग है और हुकूमत भी कुछ इकदामात लेने का सोच रही है। ये हमारे मौज़ूआत हैं। बहुत ही डिस्टिंग्विश्ड पैनल मेरे साथ मौजूद है। मुझे ज्वाइन किया है कराची से डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ने, रहनुमा हैं पाकिस्तान MQM के। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने वक्त दिया। मुझे ज्वाइन किया है साबिक गवर्नर पंजाब सरदार लतीफ़ खान खोसा साहब ने, लाहौर से पीपल्स पार्टी के मरकज़। बहुत शुक्रिया सरदार साहब, आपने वक्त दिया। और नाज़रीन कुछ वक्त के लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं क्योंकि वो आज बहुत बिज़ी हैं, हमारी दरख्वास्त पर वक्त निकाला है साबिक अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान इरफान कादिर साहब। इरफान कादिर साहब, आप ही से प्रोग्राम का आगाज़ कर लेता हूं क्योंकि आप किसी शादी में मसरूफ़ हैं। chief Justice आज कराची में बोले, अवामी मसाइल पर बोले और उन्होंने कहा कि अस्पताल के दौरे पे गए थे तो उस पर तनकीद हुई, लेकिन जो तनकीद करता है करता रहे, हम अवाम को हकूक दिलाएंगे।
जी जी, तो आप मुझसे क्या पूछना क्या चाह रहे हैं? मैं आपका सवाल मैं समझ नहीं सका।
मेरा सवाल सादा है कि chief Justice साहब को क्यों ज़रूरत पेश आती है इस तरह जाकर बात करने की?
बात यह है कि मुझे लग ये रहा है कि वो शायद इस वक्त समझते उनके बारे में बहुत क्रिटिसिज्म हुआ है पीछे, और वो उस क्रिटिसिज्म को ज़ाहिर करने के लिए बताना ये चाह रहे हैं कि उनको कौम का बहुत दर्द है और लिहाजा वो कुछ ऐसे इकदाम कर जिससे कि लोगों को ये महसूस हो कि ये पाकिस्तान के लिए वाकई कुछ करना चाहते हैं। लेकिन इस सारी चीज़ में वो एक चीज़ भूल रहे हैं कि उनका जो दायरा इख्तियार है वो जिस तरह से अभी रिसेंटली एक हॉस्पिटल में चले गए थे लाहौर में, मेयो हॉस्पिटल में, तो उनके दायरा इख्तियार जो है वो महदूद है। chief Justice बहुत आए, chief Justice बनना कोई इतनी मुश्किल बात उस तरह से नहीं होती, लेकिन चीफ जस्टिसशिप को निभाना और जिस जिम्मेवारी से निभाना वो एक ऐसी चीज़ है जिससे ओहदा बरा होना एक मुश्किल काम है। और इस वक्त वो अपना काम छोड़ के मैं समझता हूँ कि इस वक्त ज़रूरत उनकी तवज्जो की इंसाफ की तरफ है कि वो लोगों को इंसाफ मुहैया करें और नीचे की अदालतों से लेके हायर कोर्ट्स तक और सुपीरियर जुडिशरी तक एक आम शख्स को इंसाफ नहीं मिलता और chief Justice को अपना दायरा और ये जो जुडिशल जो उसकी जो उनकी जो ब्रांच है, जो फैसले करना जो उनका काम है, उससे हटके एग्जीक्यूटिव डोमेन में आना या फिर पार्लियामेंट्री डोमेन में आना या जिस तरह पार्लियामेंटेरियन क्वालिफाई किया, वो सारे काम अदलिया के करने के नहीं है। और अब इन्होंने अपने ज़िम्मे लगता है ऐसे काम ले लिए हैं जो कि ना तो आइन के तहत कर सकते हैं ना कानून के। और इनका अगर कोड ऑफ कॉन्डक्ट देखें तो उसमें भी किसी तरह का भी कोई ऐसी चीज़ इन्होंने नहीं करनी जिससे कि इनको पब्लिसिटी मिले या किसी पब्लिक कंट्रोवर्सी में आए। ऑलरेडी वो इस चीज़ के बाद एक पब्लिक कंट्रोवर्सी में आ चुके हैं कि मैं समझता हूँ उनको नहीं आना चाहिए और उनको इज्तनाब करना चाहिए एग्जीक्यूटिव डोमेन में आने से।
ले, लेकिन इरफान कादिर साहब, मसाइल तो हैं ना।
जी
आज वो पानी की बात कर रहे थे, पानी का मसला साफ पीने के पानी सिर्फ कराची तक महदूद नहीं, पूरे मुल्क में ये मसला है। इसी तरह अस्पतालों का मसला आपके सामने है, तो फिर हम क्यों समझें कि अदलिया मुदाखलत कर रही है या सियासत कर रही है?
रोज सुनते हैं कि हमारे बहुत सारे महकमे बशमूल अदलिया के ऑप्टिमम परफॉर्मेंस नहीं दे रहे हैं। मसलन रेलवे का महकमा है, वो भी इस वक्त उस तरह से परफॉर्म नहीं कर रहा अवाम के लिए जिस तरह उसको करना चाहिए। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस है, उसकी परफॉर्मेंस काफ़ी कमज़ोर रही है। लिहाजा chief Justice साहब जो है वो पीआईए को भी देखेंगे, रेलवे को भी देखेंगे और बाकी इदारों को भी देखेंगे। तो अपना जो अदारा है जहाँ केसेस जो है उनका बैकलॉग है, उसको फिर कौन देखेगा? तो प्रायोरिटीज जो है उनको अपनी न सिर्फ दुरुस्त करनी होंगी बल्कि प्रायोरिटीज को हम आहंग करना होगा अपने उस मैंडेट से जो उनको कानून ने और आइन ने दिया है। और जब भी वो उससे बाहर निकलेंगे वो कंट्रोवर्सी करेंगे और मैं समझता हूँ कि उनको इज्तनाब करना चाहिए। और ये तो इफ्तिखार चौधरी साहब भी इस हद तक नहीं गए थे जिस हद तक मौजूदा chief Justice साहब जो है जाने की कोशिश कर रहे हैं।
है प्रोएक्टिव जुडिशरी, एक होती है ऐसी जुडिशरी जो सफ़र करे फ्रॉम ओवर रीच, और ये एक तीसरी किस्म की जुडिशरी है जो कि बहुत ज़्यादा ओवर रीच की तरफ अब बढ़ रही है। और अभी जो इन्होंने कुछ कॉन्सेप्ट्स दिए हैं जिसपे इन्होंने अपने आप को एक बाबा कहा है और उन्होंने कहा हुकूमत हमें चलानी पड़ रही है और चूंकि लोग अपना काम नहीं कर रहे, तो ये सारे काम अगर इन्होंने अपने ज़िम्मे ले लिए तो फिर सवाल ये पैदा होगा कि दूसरे इदारे कहेंगे कि फिर हम इंसाफ जो है हम फराहम करेंगे, फिर फैसले हम करेंगे, फिर एग्जीक्यूटिव कहेगी कि जी जितने भी एडजुडिकेशन के मामला हैं वो भी हम करेंगे, और फिर पार्लियामेंट भी एडजुडिकेशन करना शुरू कर देगी। ये तो फिर एक मुल्क में एनार्की की तरफ हम मुल्क को लेके जा रहे हैं। तो ये सोच समझ की चीज़ है, ये chief Justice शिप एक टाइट रोप वॉक है। आप इस तरह से बेदरेग हर इदारे में नहीं घुस सकते। आपको ये मैंडेट ना तो किसी कानून ने दिया ना इनने दिया।
बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आपने हमें वक्त दिया। सरदार साहब आपकी तरफ आऊँगा। ऑब्वियसली आप एक लीडिंग लॉयर हैं मुल्क के, मुशीर कानून भी रहे हैं, अटॉर्नी जनरल आप भी रहे हैं। आप क्या कहेंगे जो सवाल मैंने इरफान कादिर साहब के सामने रखा था?
देखिए, इरफान कादिर साहब हमारे बरखुरदार भी हैं और छोटे भाई भी हैं और माशाअल्लाह बहुत एक नामवर शख्सियत भी हैं कानून की दस्तरस में। लेकिन थोड़ी सी माजरत के साथ मैं अर्ज़ करूँगा कि देखिए, अदालत का यही काम है कि अदालत ने हल्फ उठाया है बुनियादी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ का। और भी अब बदकिस्मती देखिएगा कि हमारी मुकन्नना जो है, हमारी जो एग्जीक्यूटिव है, उसकी ज़रा दस्तरस देखिएगा कि वो सभी कुछ तई चाहते हैं और जिस तरह से इस मुल्क की लूट खसूट और जिस तरह से धरती माँ को लूटा गया है उसकी मिसाल नहीं मिलती है। जिस तरह से मकरूज़ किया गया है उसकी भी मिसाल नहीं मिलती। जिस तरह से जिस तरह से ऑरेंज ट्रेन और जिस तरह से बाकी जो है चीज़ें चीज़ों में धांधली और एक बेपनाह लामतनाही किस्म की एक अवाम का इस्तेसाल हुआ है। जिस तरह सरकारी ख़जाने जिसकी ये अमीन होती है हुक्मरान जमात, जिस तरह ये इमानत को हिफाजत करना होती है, इन्होंने तमाम इदारे तबाह करके अपने ज़ेर नगी कर लिए। और ये बात जो है पांच जज साहिबान ने पानामा लीक के केस में सभी को बुला के पूछा और सभी जो है कोई भी, चाहे वो नैब थी, चाहे वो एफ बी आर थी, चाहे वो एस ई सी पी थी, चाहे वो स्टेट बैंक था, चाहे वो एफ आई ए थी, जितने भी कौमी इदारे थे, आप यकीन कीजिएगा कि कोई भी हुक्मरान के टोले के ख़िलाफ़ या शाही ख़ानदान के ख़िलाफ़ जो है अमल कर तैयार नहीं था, जिस वजह से सुप्रीम कोर्ट ने स्टेप इन किया।
सो सो आप समझते हैं कि अदालत अदालत रिमार्क्स स्टेप इन कर रही है, फिर ये दुरुस्त है?
तो अगर सुप्रीम कोर्ट नहीं, अदालत स्टेप इन नहीं कर रही। अदालत को अवाम उन्नास ने बज़रिया आइन ये उन पर फरीज़ा आयद किया है जिसका उन्होंने हल्फ उठाया है कि वो जो है अवाम के बुनियादी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। अगर बुनियादी हकूक़ में ये तमाम चीज़ें आती हैं।
सरदार साहब इधर ये इंपॉर्टेंट बात की आपने, बुनियादी हकूक का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, यहाँ पर एक रिवाज भी बना हुआ है कि अदालत पे खुल्लम खुल्ला तनकीद होती है, बातें की जाती हैं, फैसलों पे तो तबसरा किया जा सकता है मुस्बत अंदाज में, लेकिन तहरीक तो नहीं चलाई जाती तहरीक अदल के नाम से या किसी और नाम से। लेकिन हमने देख नाइन्टीज़ में बेनज़ीर भुट्टो शहीद और जस्टिस सजाद अली शाह के दरमियान टकराव रहा, फिर मियाँ नवाज शरीफ और सजाद अली शाह के दरमियान टकराव आया, सजाद अली शाह साहब को इस्तीफ़ा देना पड़ा, फिर जनरल मुशर्रफ और जस्टिस चौधरी साहब के दरमियान टकराव रहा, फिर इफ्तिखार चौधरी साहब और आसिफ जरदारी के दरमियान टकराव रहा, अब भी आपके सामने सूरत हाल है, फिर आप क्या कहेंगे?
अगर आप नाकाम रियासतों की तशरीह में जाएंगे तो यही होता, यही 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 सूरत हाल होती है कि हर इदारा अपने दायरा कार के अंदर अगर काम नहीं कर रहा है और वो उससे आगे बढ़ के दूसरों के दायरा कार में दाखिल हो रहा है तो हर चीज़ हौच पौच हो जाती है। और सिर्फ एक जुडिशरी ही तो नहीं है, हमारे मुल्क में इदारा है जो कि अपने दायरे कार में सिर्फ काम कर रहा हो। हाँ, हम उसके बारे में कहने की मेरा ख्याल है हर जगह इजाज़त नहीं होती है, लेकिन मैं समझता हूँ कि बुनियादी इंसानी हुकूक़ के हवाले से वो नज़र डाल रहे हैं, वो बिल्कुल सही है। लेकिन ये भी देखा जाए कि बुनियादी काम जुडिशरी का इंसाफ फराहम करना है। लाखों लाखों इल्तवा में पड़े हैं, निचली अदालतों में इंसाफ इस तरह बिक रहा है, उन सबको सबसे पहले मेरा ख्याल है पूरी ताकत से, पूरी कुव्वत से, पूरी तवज्जो से और पूरी ईमानदारी के साथ जो हरारकी है अदलिया की, उसको चाहिए कि पहले पाकिस्तान की आवाम को फौरी और
यानी डॉक्टर साहब देखें ना, आज के कॉन्टेक्स्ट में कराची, डॉक्टर साहब डॉक्टर साहब आज ही के कॉन्टेक्स्ट में कराची का मसला है और वर्स्ट मसला है। हुकूमतें तो रही बहुत सारी लेकिन हल नहीं हुआ।
जी
कराची में पिछले chief Justice ने उन्होंने आ, वो एक अमन अमान पे केस लिया था, सुओ मोटो लिया था, और उसके बाद विंग्स जो सियासी जमातों की थी उनको डिसमेंटल करने के ऑर्डर जारी किए थे। तो ये बातें तो अवाम उन्नास के फ़वाइद में, अमन के लिए, पानी के लिए, अस्पतालों के लिए।
तो ये बताइए
नाज़रीन, राब्ता कट गया है डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब से, हम उनसे राब्ता बहाल करने की कोशिश करते हैं। सरदार साहब, सरदार साहब मैं जी आप मेरे साथ हैं, मैं एक सवाल आप पे छोड़े जा रहा हूं, मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है।
जी जी।
जो पिटीशन शहबाज खोसा साहब तैयार कर रहे हैं, और ज़ाहिर है इदारा है अदलिया, आइन में कदगन लगी हुई है, 19 ए में कुछ रिस्ट्रिक्शन लगी हुई हैं, फिर इस तनकीद को बिला जवाज़ तनकीद आपने वक्त दिया। सरदार साहब आप पे सवाल भी मैंने छोड़ा था, लेकिन डॉक्टर साहब आपके साथ राब्ता मुनक़िद हुआ था, आप बात कर रहे थे, तो मैं चाहूँगा, मैं क्वेश्चन किया आपसे, कराची में अमन अमान पे सुओ मोटो नोटिस लिया chief Justice साबिक ने, और फिर सियासी जमातों में अस्करी विंग्स ख़त्म करने के उन्होंने ऑर्डर जारी किए, आज पानी के हवाले से बात की है, तो अवामी काम ये सारे अवामी मफाद में ये इकदामात हैं, लोगों की उमंगें यही होती हैं जो वो ऑर्डर देते हैं या काम करते हैं।
बिल्कुल सही बात है, ऑर्डर देना उनका काम है और इम्प्लीमेंट पे भी उनका काम है। अगर उन्होंने पार्टियों के अंदर से जो अस्करी विंग थे वो ख़त्म कर दिए तो कई जमातों के नाम लिए थे, कितनी जमातों के ख़िलाफ़ कार्रवाई हुई। जमात इस्लामी का भी नाम था ना उसमें, जमात इस्लामी की किसी एक छोटे से घर पे पड़ा है क्या? तो अगर नहीं पड़ा है तो इसका मतलब है आप, आपने जो अपने डिसीजन दिया था वो गलत था। अगर आपने डिसीजन सही दिया था तो इम्प्लीमेंटेशन पे आपकी नज़र क्यों नहीं थी? ये देखिए, ये सारे आ, मामले हैं, इस पर ज़्यादा आगे जाएंगे तो फिर मामला ये है, पाकिस्तान का अलमिया ये है कि आप सच बोल दें, हक बोल दें, तो इतने लोगों की तौहीन हो जाती है। तो ये कौन सा निज़ाम इंसाफ है, कौन सा आइन और कानून है जहाँ पे सच बोलने में किसी की तौहीन हो सकती हो? तो बिल्कुल करना चाहिए। अदलिया का असल काम ही बुनियादी इंसानी हुकूक के हवाले से है। पाकिस्तान की जो छोटी कौमियतें हैं उन वो जो हुकूक हैं उसकी ही कितनी हिफाजत हो रही है, वो उनको कितने हुकूक मिल रहे हैं, उनको कितनी पाकिस्तान में हुक्मरानी की प्रॉपर इजाज़त है, सूबों को, छोटे सूबों पर कितनी ज़्यादा कितनी इजाज़त है, ये सारे काम जायज़े लेने भी बहुत ज़रूरी हैं। फिर आ, मैं समझता हूँ कि बिल्कुल होना चाहिए, मुतहर्रिक अदालत होनी चाहिए, इंसाफ फराहम करने वाली और इतनी होनी चाहिए कि खड़े होकर कोई भी हुक्मरान कह दे कि पाकिस्तान को ना इंडिया से ना दुनिया की ख़तरा है, अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि पाकिस्तान में अदालत आज़ाद है तो पाकिस्तान को कोई भी महकूम नहीं बना सकता।
जी, इसी नुक्ते पे सरदार साहब, मैं कॉन्टूर्स पूछ रहा था, पैरामीटर्स पूछ रहा था कि तनकीद कैसे रोकी जा सकती।
देखें पराचा साहब, सबसे पहली बात तो ये है कि ये समझने की बात है कि इमरानी मुआहिदा जिसको आईन आप कहते हैं वो है क्या। देखें, उसकी बुनियाद और बिसाख जो है ग्रंड नॉर्म कह लें या जो, वो ट्राइकोटमी ऑफ पावर पर है। उसमें जो है लेजिस्लेचर है, उसमें जो है एग्जीक्यूटिव है और उसमें जुडिशरी है। अब ये जो पिलर्स ऑफ the state हैं, अब आप मीडिया भी अनऑफिशियली बन गया है इसमें, लेकिन इसकी बुनियाद ज़ाहिर है ये है कि लेजिस्लेचर ने कानून साजी करनी है, एग्जीक्यूटिव ने अमल करना है और जुडिशरी ने ये देखना है कि आइन पर अमल भी होता है और लोगों के बुनियादी हकूक़ की पासदारी वो भी हर कीमत पर जो है एनफोर्स करनी है और इम्प्लीमेंट करनी है एग्जीक्यूटिव ने। अब बदकिस्मती ये है कि हमारे दो इदारे, ना तो एग्जीक्यूटिव अपना काम कर रही है, ना ही जो है लेजिस्लेचर उस तरीके से कमा हक्कहू कानून साजी में उस अंदाज से अवामी फलाह के लिए जो है वो, वो बहबूद के लिए काम। तीन करोड़ बच्चा आपका स्कूलों से बाहर है, आपके अस्पतालों का हशर देखिए क्या है, हेल्थ केयर में क्या सेक्टर है, आप सड़कें बनाए चले जा रहे हैं, आप जो है पुल बनाए चले जा रहे हैं, क्या ये आपकी प्रायोरिटी है? मुझे बताइएगा। आपकी प्रायोरिटी ह्यूमन रिसोर्स है जिस पर बदकिस्मती से हुकूमत खर्च नहीं कर रही, तवज्जो, इसलिए सुप्रीम कोर्ट को, अदलिया को स्टेप इन करना पड़ता है लोगों के बुनियादी हकूक़ के लिए। ये अदलिया का अपने तौर पे नहीं कर रही है, अदलिया को पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम ने मुत्तफ़िका तौर पर यह ज़िम्मेवारी सौंपी है कि आप हम अब अगर पानी की बात करते हैं, तालीम की करते हैं, हेल्थ केयर की बात करते हैं, जॉब्स की बात करते हैं, इन्फ्लेशनरी ट्रेंड्स की बात करते हैं, आपको मकरूज़ होने की बात करते हैं, बुनियादी हकूक से मौक़िफ़ है।
बुनियादी हकूक हैं। सरदार साहब इधर रुकिएगा, सरदार साहब इसी नुक्ते पे रुकिएगा। ये सारी चीज़ें अवाम के लिए हैं। अब्बासी साहब बैरिस्टर हैं, आप तो खुद कानूनदान हैं, लेकिन जब अवाम की रिस्पॉन्सिव पॉलिसी नहीं आएंगी या डिलीवरी नहीं होगी, जैसे सरदार साहब आ रहे हैं, तो फिर तनकीद बिला जवाज़ होती है या जवाज़ बनता है तनकीद का?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। मैं माज़रत मैं रास्ते में आ रहा था तो मैं कुछ देर से यहाँ पहुँचा आपके पास। इन्होंने बिल्कुल ठीक कहा है कि ट्राइकाटमी ऑफ पावर के ये प्रिंसिपल हैं और ये इंस्टीट्यूशन है जिन्होंने काम करना था। इससे बिल्कुल इत्तेफाक नहीं है कि एग्जीक्यूटिव और पार्लियामान अपना काम नहीं कर सकती है, सिर्फ जुडिशरी करती है। इस पर बहुत बड़ी बहस की जा सकती है। ये अदालतें भी हमारी हैं, ये आइन भी हमारा है, ये एग्जीक्यूटिव भी हम सब रहें।
chief Justice अस्पताल गए, इतनी सारी वो आज खुद कह रहे थे कि मुझ पे एतराज़ात उठाए गए।
मैं मैं उस पर आता हूँ। अगर ये जिम्मेदारी है तो फिर ये खोसा साहब की अपनी जिम्मेदारी है कि क्या सिंध के हालात बहुत बेहतर हो गए, क्या इन्होंने पिछले पाँच साल जब हुकूमत की थी तो इन्होंने को बहुत बेहतरी कर ली थी। अगर इसको रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी है तो फिर सबको लेनी पड़ेगी कि आज मुख्तलिफ जमातें जो हैं मुख्तलिफ सूबों में हुकूमत करती है। ये दोनों जो मसाले इन्होंने दिए हैं, हेल्थ और एजुकेशन, ये दोनों सूबों के साथ तल्लुक है। तो अगर ये मामला है तो फिर कुल जिम्मेदारी है कि हमें अपनी अपनी चीज़ें ठीक करनी चाहिए और यकीनन गुंजाइश है इम्प्रूवमेंट करने की।
लेकिन वो वो chief जस्टिस के दौरों पे एतराज़ नहीं कर रहे।
नहीं नहीं किसी को chief Justice, देखें chief Justice of Pakistan है, मैं मैं कहता हूँ कि chief Justice ऑफ पाकिस्तान है, वो पाकिस्तान के chief Justice हैं, करना है उन्हें सबसे ज़्यादा इस अदालतों को आज़ाद करने में हम सब ने बड़ी मेहनत की है।
chief justice को तो खुद कहना पड़ा ना आज।
ये जब रिस्टोरेशन ऑफ जुडिशरी थी, जब जजेस को घर बिठा दिया गया था, जब परवेज़ मुशर्रफ ने कहा था कि पीछे के नीचे हलफ ले और जो नहीं हलफ ले वो घर में बैठ जाए, यहाँ एक बहुत बड़ी मूवमेंट चली थी। और राजा साहब मैं आपको हर जगह देखता था, आप भी उस आप भी आप भी नहीं नहीं आप भी क्रेडिट, और मैंने खोसा साहब फटा हुआ भी देखा है, खून गिरते हुए भी देखा है।
जी हाँ, हम भी शामिल, क्रेडिट आप लोग ले लेते हैं, हम तो वर्कर्स हैं ना, मजदूर लोग हैं।
ये सारे हम सारे लोग इस मूवमेंट में हिस्सा थे। क्या हमने ये जो ख्वाब देखा था, हमने ये देखा था कि सुप्रीम कोर्ट से लेकर नीचे तक तमाम अदालतें जो हैं वो इंसाफ, आज आप समझते हैं, आप खुद chief Justice साहब ने अभी कहा है, आप नहीं एक एक मिनट, सिर्फ उन्होंने कहा कि अभी भी फैसला लेने में दादे से पोते तक आ जाते हैं तो फैसला नहीं होता, इतने साल लगते हैं अदालतों में।
सवाल वैलिड है। इसी नुक्ते पर ये मुझे शाह
ये सारा मामला हम सब।
नाज़रीन, प्रोग्राम के तीसरे हिस्से में हम बात करना चाह रहे हैं। ये हर रोज़ जगह जगह धरने हो जाते हैं। अगर अदलिया पर तनकीद बिला जवाज़ है तो ये अवामी सतह पर आम बंदे के लिए ये धरने जगह जगह पर मुजाहरे, ये भी उतना ही दुख और तकलीफ़ का बायस होते हैं। फैज़ाबाद धरने में हमने देखा कि पिंडी इस्लामाबाद की गर्दन पकड़ी हुई थी। सरदार साहब आपकी तरफ आऊँगा कि इसी फैज़ाबाद वाले धरने के हवाले से जो कुछ हुआ आपके सामने है। अभी दो तीन दिन पहले पत्तोकी के करीब जीटी रोड रोका गया, बारह घंटे तक बच्चे, बूढ़े, औरतें सख्त सर्दी में ठिठुरते रहे। कराची में जहां कोई बैठ जाए, टीचर्स का वहां पर मुजाहरा हुआ या और लोगों का, तो पूरा कराची चौक हो जाता है। इस सिलसिले में क्या आना चाहिए?
देखिए, मैं समझता हूँ कि हमारा जो सियासतदान है और जितनी भी जमातें हैं, मैं किसी एक को वो, वो, वो नहीं ठहरा रहा मूरद इल्ज़ाम। अगर एक इन्फ्लेमेटरी किस्म का, जज्बातियत किस्म का हमने जो है एक ऐसा माहौल पैदा करना है जिसमें हमने ज़बान भी नाशाइस्ता इस्तेमाल करनी है और हमने गुस्से का जो है से भरपूर अंदाज से हमने जो है अपनी आवाम को उभारना है, उनको जो है बगावत एक किस्म की जो है उस पर करना है तो फिर इस तरह से तो फिर आप देखिए आपका यही हाल होता रहेगा। अब आप अंदाज़ा करें कि माल रोड पर हाई कोर्ट ने कहा कि माल रोड पर जो है आप धरना ना कीजिएगा, दुकानदार सारे मुतासर होते हैं, सारी ट्रैफिक मुतासर होती है, लेकिन उस पर एग्जीक्यूटिव अमल नहीं कर। आप देखें आए दिन आपका लाहौर का माल रोड जो है वो बंद होता है, दस बंदे बैठ जाते हैं, पाँच सौ पुलिस वाले खड़े हो जाते हैं और ये एडमिनिस्ट्रेशन की नाअहली है, इसलिए कि हुकूमत बदकिस्मती से।
सरदार साहब सिर्फ सिर्फ एग्जीक्यूटिव तो नहीं, सरदार साहब माजरत के साथ इंटरप्ट कर रहा हूं, सिर्फ एग्जीक्यूटिव तो नहीं, मसलन मुल्तान में कॉम्प्लेक्स बना, वुकला ने जाकर वो तोड़ फोड़ की और फिर जब chief Justice साहब वहां तशरीफ ले गए तो वुकला के हक में फैसला आ गया, पुरानी जगह पे कचहरी वापस चली गई। मैं तो सोच रहा था फिर नई कचहरी की जगह पहले बनवाई, कसीर कौमी सरमाया नई कचहरी पे खर्च हुआ। अगर ये गलत फैसला था तो किसी के खिलाफ कोई एक्शन तो फिर हो जाता।
पराचा साहब, इस पर chief Justice ऑफ पाकिस्तान ने रजिस्ट्रार को बहुत सरजनिश किया है। देखें वो आप इतनी दूर जाके कचहरी बना दी, वहाँ ना कोई बार रूम था, कोई कैंटीन थी, ना कोई वॉशरूम था। आप अंदाज़ा कीजिएगा वकला और लिटिगेंट्स वो छः छः घंटे आठ आठ घंटे बग़ैर किसी वॉशरूम जाए, बग़ैर कोई चाय पानी पिए, कोई बीमार होता है किसी को वकला क्या सड़क पे खड़े होकर जो है वो अपने वकालत के सरंजाम देंगे काम। वो जल्दबाजी की गई और अब chief Justice ने कहा है तीन महीने के अंदर आप ये जो लवाजमात हैं वो पूरे कीजिएगा। कचहरी वहीं होगी जहां पर बनी है, लेकिन उसके साथ जो लेबोरेटरीज़ हैं, जो वॉशरूम्स हैं, जो बार रूम्स हैं, जो कैंटीन है वकला के बैठने के लिए हर बार रूम में होते हैं, वो कुछ भी नहीं था। अब आप अंदाज़ा कीजिएगा ये फैसला कैसे किया गया शिफ्ट करने का इतनी जल्दी। वो कला अब बदकिस्मती है कि हुकूमत जब तक नहीं, पराचा साहब, पराचा साहब, जब तक अब इस हुकूमत का वतीरा ये है कि जब तक लोग सड़क पर निकल कर जो है स्यापा न करें, एहतजाज न करें, ये सुम्मुन बुकमुन उमयुन फाहुम ला यरजिऊन, ये अंधी है, बहरी है, गूंगी है, ये ना सुनती है ना देखती है ना ये उस पर अमल करती है, काम करती है।
तो ये सियासतदानों ने तो नहीं किया ना, ये एग्जीक्यूटिव ने तो नहीं किया सरदार।
मुझे बताएं फिर लोगों का और कौन सा तरीका है ये अपना एक्सप्रेस करने का? फिर वो एहतजाज करते हैं और जब इस तरह से चोक हो जाता है सिस्टम, अवाम को तकलीफ होती है, तो फिर इनका होश अदलिया भी बीच में आ जाती है, तो फिर ये उस पर अमल करते हैं।
क्या बात।
पहले ही दिन से, रोज़ अव्वल से आप क्यों कर जो है ये सोच समझ के ये स्टेप्स नहीं लेते और इजाला क्यों नहीं करते?
इसी इसी नुक्ते पर रहिए सरदार साहब, इसी नुक्ते पे रहिएगा सरदार साहब, इसी नुक्ते पे रहेगा। अब्बासी साहब बैरिस्टर हैं आप, देखें ना जब हुकूमत एक्ट नहीं करेगी तो लोग तो फिर वायलेंट होंगे। और फिर जैसे साहब कह रहे थे एक दिन कि जी वुकला जो जो कुछ वुकला ने किया तभी उनकी बात सुनी जाएगी।
देखें, मैं आज वैसे खोसा साहब की बातों से मुझे काफ़ी मुझे मायूसी हुई है। मैं इतने सीनियर वकील हैं।
नहीं तो गलत बात कर रहे हैं वो।
बिल्कुल ये जो अभी फैसला हुआ मुल्तान का, ये एग्जीक्यूटिव ने किया था, ये इफ्तिताह किसने किया था, ये किसने कचहरी मूव करने को लिए कहा है, पहले दिन किसने कहा कि हम इनके खिलाफ वकला के खिलाफ पर्चे देंगे? अगर ये चीज़ें ठीक नहीं थी तो ये फैसला किसने करना था? यानी ये फैसला तो किसी एग्जीक्यूटिव ने नहीं किया था, ये फैसला खुद अदालतों ने किया है। उन्होंने कहा हम इनको मूव करते चाह रहे हैं। अगर हाई कोर्ट ने ये समझती थी कि ये चीज़ें नहीं है तो उनको ये बिल्कुल कचहरी मूव नहीं करनी चाहिए थी। फिर जब बिल्कुल आपने ठीक कहा कि कानून से कोई भी ऊपर नहीं है, फिर जो वहाँ वकला साहिबान ने किया है वो उनकी अपनी इमारत थी, उनके तो बड़ा बेहतर होता। कल बहुत अच्छा हुआ कि chief Justice साहब ने कहा है, और उन्होंने जो कहा है उन्होंने किसी एग्जीक्यूटिव को कल नहीं कहा, उन्होंने अपने ही अदारे के रजिस्ट्रार कि आप लोगों को पहले देखना चाहिए था, क्यों आपने जल्दबाजी की है, मुझे क्यों ही आप एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं। तो ये मामला तो ज़रूर थे। ये खोसा साहब की जमात की आलम हो गया है कि 2014 में मॉडल टाउन में सानिया हुआ है, कोई नहीं कहता कि वो अच्छा हुआ है। ताहिर कादरी साहब के पास ये दुआ करने के लिए नहीं गए। अब इन्हें धरना जब उनके पास दलाना हुआ तो जरदारी सब पूरी जमात लेकर जाकर उनके पीछे छुपने की कोशिश की कि आप एक धरना दें।
वो जो भी करें, वो जो भी करें,
मैं उस पर आ रहा हूँ, अब मैं धरने पर आ रहा हूँ, धरने पर इस ओके
देखें ना, वो जो भी करें, ए, मेरा क्वेश्चन सुन लें, वो जो भी करें, हर पार्टी का अपना एक पॉलिटिकल स्ट्रेटेजी होती है।
नहीं, लेकिन ये स्ट्रेटेजी नहीं होनी चाहिए कि लोगों के रास्ते बंद कराऊं।
सुने तो सही ना, सुने तो सही ना, जो भी जो भी उनकी स्ट्रेटेजी हो, बट यहाँ तो एग्जीक्यूटिव की जिम्मेदारी है ना।
हाँ
फैजाबाद में एग्जीक्यूटिव ने जिम्मेदारी नहीं अदा की और 20 दिन के बाद जब तंग आ गए तो फिर वजीर कानून साहब का इस्तीफा भी लेके दिया, गारंटर भी कहीं और से मंगाए और लोग चले गए। क्या अब उनकी अभी तो एपीसी 28 से 30 तक मुलतवी हो गई, लेकिन उन्होंने डेडलाइन दी हुई है, तो कुछ तो फिर अभी इसी फैजाबाद से सबक लेते हुए स्ट्रेटजी पहले से बननी चाहिए, फैसला पहले से होना चाहिए, या फिर लाहौर के लोग भी उसी तरह रोएंगे जैसे पिंडी इस्लामाबाद के रोते रहे बाईस दिन।
ये बिल्कुल आपने ठीक कहा। देखें, आपने एक धरनों की मुल्क में यहाँ एक इब्तिदा कर दी गई है, पहले ऐसा नहीं होता था। ये जो शेख साहब तशरीफ़ ला पीपल्स पार्टी के दौर में भी, फिर अपने कज़न के साथ भी एक सौ बाईस दिन से एक सियासी जमातें आकर इस्लामाबाद में बैठ गई हैं, धरना दिया और उनकी डिमांडें जायज़ नहीं थी। उन्होंने कहा हम पार्लियामेंट पर अटैक करेंगे, हम ज़रूरत ज़रूरत से वज़ीर आज़म से इस्तीफ़ा लेंगे। अगर एग्जीक्यूटिव कभी एग्जीक्यूटिव फोर्स इस्तेमाल करती है तो फिर भी लोग कहते हैं कि ये एक जमहूरी इनका हक है, ये इनका आइनी हक है, इनको प्रोवाइड किया है कि आप एहतजाज कर सकें। हम सब ये कहते थे कि आप अगर स्टेट को कमज़ोर करने के लिए, अगर इस पाकिस्तान के लोगों को तकलीफ देने के लिए धरने करते हैं तो फिर तो इसका फिर तो इसका नुकसान से लोगों को है। एहतजाज आपने करना है तो आप कोई एक जगह मार्क कर लें, और आपको बार बार कहा जा रहा है कि परेड ग्राउंड चले जाएं, वहाँ बैठें, अगर किसी ने एहतजाज करना है। अब ये रवायात ख़त्म करने, ये जो आपने जिस धरने की बात की है फैज़ाबाद वाले, एक मजहबी इशू था, एक जमातें आके बैठी हैं।
चलें, रवायात आप कह रहे हैं ख़त्म करना चाह रहे हैं, मैं
नहीं, मैं आखिरी बात उस पर कर लूँ कि आप समझते हैं कि इन सब धरनों से सबसे ज़्यादा का हुआ है कि नहीं हुआ?
ये इस मुल्क की इकानमी का नुकसान हुआ नहीं है।
तो भाई हुकूमत तो आप है ना अब्बासी साहब।
हुकूमत हुकूमत अगर हम मैं, मैं
इस अभी मैं तो इसको लिंक कर रहा था कि डॉक्टर ताहिरुल कादरी सारी जमातों को, बेशक आपको बुरा लगे आप तनकीद करें, लेकिन वो बैठ रहे हैं, फैसला क्या होता है अभी कोई पता नहीं है। डॉक्टर साहब आपकी तरफ आऊंगा,
नहीं, अगर बैठेंगे लोगों को तकलीफ देने के लिए तो ये मुल्क की खिदमत होगी।
डॉक्टर साहब आपकी तरफ आऊंगा। जमहूरियत में ये जमहूरी हक है एहतजाज करने का, ये हमारे यहाँ तो अब अजाब बन गया ना ये हक। फैजाबाद की मैंने एग्जाम्पल दी, कराची की मैं बात कर रहा हूँ, अभी लाहौर में माल रोड पहले भी बंद रहा जब पिछला धरना था, बड़ी मुश्किल से खुला, अब हम नया सिलसिला होता देख रहे हैं, फैसला नहीं हुआ, लेकिन जाहिर है जब सब अपोजिशन इकट्ठी हो रही है तो कोई ना कोई तो फैसला होगा। क्या कहेंगे आप?
देखिए, पहली बात तो यह है कि ऐवान मौजूद, ऐवान काम नहीं करेगा तो लोग आके उनकी आवाज़ ऐवानों में नहीं गूंजेगी, तो फिर आवाज़ सड़कों पे गूंजेगी। आपने अपनी किस किस्म की जमहूरियत रखी हुई है, सूडो और फ्यूडो जमहूरियत। जब आपके ऐवानों में किसान की नुमाइंदगी जागीरदार करेगा, जिसने किसान को आज इस हालत पर रखा हुआ है, तो कल किसान रोड पे आके एहतजाज करेंगे। आप आपके यहाँ मजदूरों की नुमाइंदगी ऐवानों में सरमायादार कर रहा है, आज इस मजदूरों के हुकूक छीने हुए, तो जब आप ऐवान में मजदूरों की आवाज़ उठा ही नहीं जाएगी, बल्कि
डॉक्टर साहब ये ये लोग कोर्ट्स में जाते हैं, नहीं भी जाते। मसलन ये मॉडल टाउन वाला केस अगर टेक्निकली देखा जाए तो ये तो फिर है कानून के दायरे में है, वहाँ पिटीशन हुई, वहाँ पर जस्टिस नजफी कमीशन बना, फिर उसकी आई, तो फिर अदालती अमल का इंतजार करना चाहिए।
ये सही है, लेकिन अदालतों ने भी इस हवाले से शुरू में जो रवैया रखा है उस पर बहुत बड़ा सानिया है, मॉडल टाउन का बहुत बड़ा सानिया है। अच्छा, ये सानिया जब हुआ है इसलिए बहुत बड़ा है। ये हम सिंध के लोगों, खासतौर पर कराची के लोगों के मुकद्दर में तो ऐसे बड़े बड़े सानिहात लिखे रहे हैं, इस पर पूरे पाकिस्तान पाकिस्तान की मीडिया को ज़्यादा ताल्लुक नहीं है, लेकिन क्योंकि लाहौर में हुआ है तो वाकई बहुत बड़ा सानिहा था और उस पर कुछ ना कुछ होना चाहिए था। जितनी देर हुई वो भी बड़ी अफसोसनाक थी। देखिए, मुझे इजाज़त दीजिए पराचा साहब, बात यह है कि जब अदलिया की बहाली का ये मौसम था पाकिस्तान में, तो चौधरी इफ्तिखार साहब को हटाने पर बहुत बड़ी एक पाकिस्तान के अंदर मूवमेंट शुरू हुई, तो लोग बोलते रहे कि यही ये चौधरी इफ्तिखार तो वही है कि जिन्होंने इसी जो ये आमिर है इसको दो मरतबा तीन दफ़ा किया कि सही बैठा हुआ है। आज जब उनकी नौकरी पे लात पड़ी तो खड़े हो गए, लेकिन तीनों बड़ी सियासी जमातें जो उन पर खड़ी थी, क्या हुआ बाद में? जितना इमरान खान साहब ने चौधरी इफ्तिखार को गाली दी है, आप सब आप सब और आप सब गवाह हैं। पीपुल्स पार्टी जितनी पूरे जरदारी साहब के दौर में चौधरी इफ्तिखार के खिलाफ खड़ी रही, हम और आप सब गवाह हैं। और खुद अदलिया की बहाली की तहरीक चलाने वाले, उनके लिए लॉन्ग मार्च शुरू करने वाले खुद मियाँ नवाज शरीफ साहब आज वो तहरीक अदल चला रहे हैं। तो जब आप इंसाफ को भी सियासी
डॉक्टर साहब, आपने आपने एक बात की बात की डॉक्टर साहब डॉक्टर साहब आपने एक बात की, आपने कहा कि जब ऐवान काम नहीं करेंगे तो फिर तो मुस्तफ़ा कमाल साहब आज कराची में यही बात कर रहे थे ना कि मैं किसी सीट के लिए मैं बात नहीं कर रहा, मैं सीट नहीं लूंगा, मैं तो आवाम के मसाइल हल करने की बात कर रहा हूं।
जी जी बिल्कुल करें, आपको आना चाहिए था बगैर किसी की मदद के, बगैर किसी के सहारे के, बगैर किसी के, और बिल्कुल सबको हक है कि आके अवाम के मसाइल हल करें, जमहूरी तरीके से अवाम के अंदर से उठें और अवाम के अंदर ही रहें और किसी किसी के किसी का जो है गैर जमहूरी तरीके से, गैर जमहूरी रास्ते से, गैर जमहूरी रवैये के ज़रिए जो भी आएगा उसको रास्ता भी देगी। लेकिन आपको पता है पाकिस्तान की आवाम की जो कलेक्टिव विजडम है उसको अंडरमाइन ना करें हम, वो सब जानते हैं और पहचानते हैं, इसीलिए रिजेक्ट करते हैं।
सब पहचानते हैं। डॉक्टर साहब इसी नुक्ते पे रहिएगा। सब उन्होंने बेहतरीन तरीके से डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ने वो सारी कसेट रिवाइंड कर दी जिसमें मियाँ साहब तहरीक लेके चले थे, मियाँ साहब ने बहाली करवाई थी, मियाँ साहब चैंपियन बने अदलिया के, गुजरांवाला तक आए थे। आज फिर तहरीक अदल क्या रिवर्स है ये सारा प्रोसेस?
<clears throat> देखें पराचा साहब, उस वक्त जजेस के साथ बहुत बड़ी ज़्यादती हुई थी, नज़रबंद किया गया था, था chief Justice को निकाला गया था और ये पूरी कौम की आवाज़ थी और यकीनन हमारी पार्टी की थी। और मियाँ नवाज शरीफ साहब ने सबसे बड़ी कुर्बानी दी थी। वो बहुत मुश्किल हालात में उन्होंने निकले थे। उन्होंने कहा कि जजेस बहाल नहीं होंगे तो मैं तहरीक चलाऊंगा। उन्होंने तहरीक चलाई और जजेस बहाल किए थे। बाकी ख्वाब थी, वो ये ख्वाब थी कि इस मुल्क में अदल इंसाफ का बोलबाला होगा, हमारी जो निचले अदालतें हैं वो भी इंसाफ देंगे।
नहीं तो हुआ है ना, पूरा प्रोसेस चल रहा है, अदलिया आज़ाद है, फैसले दे रही है। मसलन एक फैसला आपको ना पसंद आया, एक फैसला पीटीआई को ना पसंद आया।
तो सब मैं आपकी सवाल आपकी आंखों में और मुस्कुराहट में मुझे जवाब मिल गया है, लेकिन मैं, मैं, मैं लेकिन लेकिन हाँ हाँ ठीक है, ओके ओके, मैं आगे मैं उसी मैं आगे चल रहा हूँ।
नहीं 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 मुझे मुझे नहीं, मैं तो आपसे सवाल टेक्निकली सवाल, आप बैरिस्टर हैं, मैं इसलिए आपसे जी हाँ।
ये काम इसलिए किया गया था और ये काम अब भी करना चाहिए। अदालतों को भी अब ज़रूरी है कि उन्हें, हमारा ख्याल था कि चौधरी इफ्तिखार साहब जब बहुत बड़ी सपोर्ट होगी तो वो सबसे ज़्यादा तवज्जो अपनी लोअर जुडिशरी को भी देंगे। वो चाहेंगे कि लोगों को जिस तरह लोगों का बहुत बड़ा एतमाद हुआ है वो तभी बहाल होगा कि हमारी लोअर जुडिशरी काम करे और वो काम नज़र आए और लोगों को एतमाद हो।
नहीं तो नहीं तो पार्लियामान कर देती ना, आपकी अक्सरियत है नेशनल असेंबली, कितने ऐसे बिल आए, कितनी डॉक्टर साहब कह रहे हैं ना आपके सामने,
अब जो पार्लिमान ने इस हद तक किया है कि पार्लिमान का काम है कि लेजिस्लेशन करना और कानून साजी करना। मैं डॉक्टर साहब की एक बात से इत्तफाक नहीं करता। अगर ये पार्लिमान में ये जमात, ये कहते हैं कि वहाँ बड़े लोग बैठे थे, ये जमात तो बैठी रही है ना, क्या इन्होंने कराची के सारे मसाइल हल कर लिए थे?
ये तो अपोजिशन में है, ये कौन से कराची के हुक्मरान की बात कर रहे हैं, साढ़े चार साल हो गए।
नहीं, ये कभी अपोजिशन में नहीं बैठी। इस दिन मैं ये ये बात मैं 2013 से पहले करता हूँ। 2013 से पहले।